नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने चैनल Haryana Kaushal में। जी हाँ साथियों, आप साथ लगे एक और बहुत बड़ी खबर लेके आए हैं, बाकी Haryana कौशल रोजगार निगम के द्वारा लगे लाखों कर्मचारियों का जो है डाटा अपडेट करना शुरू कर दिया गया है और उनकी फैमिली आईडी के अंदर जो है बहुत बड़ा बदलाव कराया गया है। अगर आप साथी भी Haryana कौशल रोजगार निगम के तहत किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर लगे हुए हो तो आप साथियों के लिए पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन रहेगी। आप साथियों को दिखा देते भी किस प्रकार से आपको चेक करनी है और क्या बहुत बड़ा बदलाव कराया गया है हरियाणा कौशल निगम के द्वारा। तो सबसे पहले आप साथी अगर गूगल क्रोम के अंदर आते हैं और यहाँ पे लिखते हैं मेरा परिवार पहचान पत्र, तो Ppp भी लिख दोगे तो इस प्रकार से आ जाएगा। तो आपको इस होम पेज के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप सभी साथियों को यहाँ पे सिटीजन कॉर्नर का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ से आप साथी जो है सबसे पहले तो अपनी जो भी साथी की जो भी इनकम शो करवा रखी है तो उसके ऊपर आप साथियों को सबसे पहले अपनी जो अपडेट फैमिली की डिटेल दी हुई है इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ से आप साथियों को अपनी अपनी जो भी फैमिली की डिटेल है वो चेक कर लेनी कि आपकी इनकम कितनी दर्शाई गई है, क्योंकि अभी तक जो है लगभग कुछ साथियों का कराया गया है, लेकिन बहुत से साथी अभी भी पेंडिंग बच रहे हैं, उनका डाटा अपडेट होने लग रहा है साथियों परिवार पहचान पत्र में। यहाँ पे आप साथी जैसे देखोगे तो आपकी इनकम जो है बढ़ी हुई मिलेगी और आपकी इनकम भी इतनी बढ़ी हुई मिलेगी कि आपको इतनी मिलती भी नहीं है, तो वो किस प्रकार से बढ़ाने का काम कराया गया है आपने बतावांगे। तो उससे पहले अगर आपकी यहाँ पे इनकम बढ़ी हुई मिलती है साथियों तो आपको रिपोर्ट जो नीचे जो ऑप्शन दे रखे है ना, ये वाला, ये रिपोर्ट इस वाला, ठीक है, तो इसके ऊपर आप साथी जैसे अपनी अपनी क्लिक करोगे तो इस प्रकार से आप साथियों का जो है परिवार पहचान पत्र की आईडी मांगेगा, यस कर देना है। यहाँ पे फैमिली आईडी नंबर डाल के आप अपना ओटीपी जैसे डालोगे तो इसके अंदर पूरी पूरी डिटेल दिखाएगा आपकी इस प्रकार से। नीचे आप जैसे व्यू के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो व्यू पर आप की दिखा देगा कि आपकी इनकम किस प्रकार से क्रिएट करने का काम कराया गया है। तो अभी ये देख लीजिए साथियों की जो है इनकम बढ़ाने का काम कर दिया गया है। अभी यहाँ पे कर दी गई है अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये Salary, ठीक है साथियों। लेकिन साथियों को Salary जो है पंद्रह हज़ार रुपये या सोलह हज़ार रुपये जो उनके अकाउंटों के अंदर आने का काम हुआ है तो इस प्रकार से आवा, लेकिन इसके अंदर जो है इतनी इतनी Salary डालने का काम कराया गया है। तो ये किस प्रकार से किस लेवल के हिसाब से डाली गई है, तो इस प्रकार से जो कई साथियों ने जो है मैसेज करे हैं। तो उसी प्रकार से दूसरे साथी की भी देख लीजिए, तो इस प्रकार से जो है Salary डालने का काम किया गया है साथियों। वह प्रत्येक साथी की इस प्रकार से जो भी उनकी जो फिक्स इनकम थी ना, जो टैक्स वगैरह लगा के, तो इस प्रकार से सारे सारे टोटल इनकम आप साथियों को जो है यहाँ पे डालने का काम कराया गया साथियों, ठीक है। तो इस Salary को लेके यानी कि बहुत से साथियों के यानी कि अलग अलग प्रकार से क्वेरी आने आ जाएगी। तो आप साथी भी अगर आपकी भी हुई है इस प्रकार से तो आप साथी भी मेरे को कमेंट कर देना। और आप साथियों को जो नेक्स्ट वीडियो हम लेके आएंगे तो उसके अंदर जो है आप साथियों को पूरी पूरी इसके अंदर जानकारी देने का काम करांगे कि किस प्रकार से आप साथियों की जो है यहाँ पे टोटल इनकम डाली जाएगी, क्योंकि E P F E S I C जो है आपका साथियों अब ये देख लीजिए, Salary स्लिप है आपकी Haryana Kaushal रोजगार निगम के द्वारा जारी करी गई है और इस Salary स्लिप को आप जो है अपने अपने डीडीओ के पास जाके निकलवा सकते हो साथियों, ठीक है। और आप साथी जितने भी यानी कि वीडियो देख रहे हैं तो सभी के सभी जो भी Haryana Kaushal निगम के तहत लगे हुए हैं तो वो भी अपनी अपनी फैमिली आईडी में चेक कर लीजिए कि आपकी इनकम कितनी दर्शाई गई है। अगर आप साथियों की इनकम इस प्रकार से जो है ज़्यादा क्रिएट है और आपको लगता है कि ये किस प्रकार से हुई है तो आप साथी मेरे को कमेंट कर देना और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो वहाँ पे मेरे को जो है मैसेज दे देना, उसका स्क्रीनशॉट दे देना, जिसके बाद में आप साथियों का जो है सारे के सारे जितने भी डाउट हैं वो क्लियर करने की कोशिश करूँगा साथियों, ठीक है। तो अब ये देख लीजिए साथी की जैसे ये जो Salary स्लिप है तो इसके अंदर इसमें साफ साफ लिखा गया है कि आपकी जो टोटल Salary है आपके अकाउंट में आने का काम होता है साथियों उन्नीस हज़ार तीन सौ पिचहत्तर रुपये, ठीक है। उन्नीस हज़ार तीन सौ पिचहत्तर रुपये आपके अकाउंट में आती है और इसमें से आपका जो ईपीएफ और ईएसआईसी जो कंट्रीब्यूशन जमा होता है वो अठारह सौ पच्चीस रुपये आपके अकाउंट से काटने का काम कराया जावा है। अब उन्नीस तीन सौ पिचहत्तर और अठारह सौ पच्चीस जैसे आप जोड़ोगे तो आपका इक्कीस हज़ार दो सौ रुपये टोटल बन जाओगा साथियों। इक्कीस हज़ार दो सौ के बाद में जो डिपार्टमेंट के द्वारा जो आपका ईपीएफ और ईएसआईसी का जो पैसा जमा हुआ है उसमें टोटल आपके बन जाए साथियों तेईस हज़ार दो सौ रुपये। ये आपका टोटल यानी कि वेजेस बन जाता है टोटल Salary का, यानी कि इंक्लूडिंग आपका ईपीएफ, ईएसआईसी, एलडब्ल्यूएफ सब कुछ आ जाता है। लेकिन जिस भी साथी की इक्कीस हज़ार रुपये से ज़्यादा Salary है तो उसका ईएसआईसी कंट्रीब्यूशन नहीं कट होता साथियों। अब ये देख लीजिए इसका ईएसआईसी जो है शून्य है। अब जिस भी साथी की इक्कीस हज़ार रुपये से नीचे Salary है तो उन सभी का यहाँ पे ईएसआईसी कंट्रीब्यूशन भी शो करेगा। इस प्रकार से आपका यहाँ पे भी जमा होगा। यो कंट्रीब्यूशन साथियों आपका जमा हुआ है। अब आपकी जो या जो टोटल Salary है ना, या कटा है आपके अकाउंट से, जो आपकी या Salary है इसमें से यानी कि ये और ये टोटल हो गया आपका साथियों, ठीक है। इसके बाद में इक्कीस हज़ार दो सौ रुपये आपके हुए हैं तो इस पर आपका जो है पंद्रह हज़ार रुपये पर जो है ईपीएफ काटने का काम कराया जावा है, यानी कि आपका शून्य पॉइंट बारह परसेंट आपका कटा है साथियों, ठीक है। यानी कि बारह परसेंट आपका अगर इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपके अठारह सौ रुपये हो जाएंगे टोटल। अठारह सौ रुपये आपके कटे हैं Salary से और अठारह सौ रुपये जो है आपका डिपार्टमेंट जो है जमा करने का काम करा है, ठीक है साथियों। तो इस प्रकार से आप साथियों का ये कटा है। इसके अंदर आपका जो ईपीएफ के जो रूल के अकॉर्डिंग है, अगर आपकी Salary पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा है साथियों तो आपकी उस Salary के ऊपर आपका ईपीएफ कट नहीं होगा जो आपका बारह परसेंट होता है। वो आपका पंद्रह हज़ार पर ही इंक्लूड करने का काम कराया गया है HKRN के द्वारा। आपके चाहे Salary सत्रह हज़ार हो या अठारह हज़ार हो या तेईस हज़ार हो या पच्चीस हज़ार हो, आपकी Salary पर कटेंगे पंद्रह हज़ार रुपये आपका ईपीएफ कटेगा साथियों बारह परसेंट, ठीक है। आपकी Salary अगर पंद्रह हज़ार से कम है, भाई आपकी चौदह हज़ार रुपये Salary है, तो आपका इस पर जो है बारह परसेंट लगेगा साथियों चौदह हज़ार रुपये, ठीक है, ना कि पंद्रह हज़ार रुपये। तो इस प्रकार से आपका जो है ईपीएफ कैलकुलेट करने का काम कराया गया है HKRN के द्वारा। और पच्चीस रुपये आपका जो है एल डब्ल्यू एफ काटने का काम कराया गया है। तो इसको ऊपर जो है पूरी पूरी मैं वीडियो लेके आऊँगा साथियों, अलग से आप साथियों को सारी सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि किस प्रकार से आपका कितना ईपीएफ कट होता है, कितना ईएसआईसी कट होता है, क्योंकि अभी भी मैं बता सकता हूं, लेकिन पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन आप साथियों को देनी पड़ेगी। और अलग से जो है मैं लिख लिख के लेके आऊँगा साथियों, ताकि आप साथियों को क्लियर हो सके। तो इसके माध्यम से आप साथी जो है क्लियर नहीं कर पाओगे और आपका समझ में भी नहीं आओगा। तो इसीलिए आप साथियों को इसी प्रकार से बता देता हूँ, जो आपका बारह परसेंट तो है आपका ईपीएफ कटने का काम हुआ है, थ्री पॉइंट टू फाइव जो है आपका ईएसआईसी कंट्रीब्यूशन जमा हुआ है साथियों, ठीक है, जो कटने का काम हुआ है। और उसी प्रकार से आप साथियों का जो है एल डब्ल्यू एफ कटने का काम हुआ है, जो यानी कि टू परसेंट हुआ है साथियों, ठीक है। तो इस हिसाब से टोटल आपकी जो यह Salary बन गई ना, तेईस हज़ार दो सौ रुपये आपका एम्प्लॉयर का शेयर भी आज है और एम्प्लॉय का शेयर भी आज है, यानी कि आपका खुद का पैसा भी कट के आ गया और जो कंपनी का जो पैसा है वो भी कट के आएगा, टोटल आ गया इतने रुपए। तो इसके ऊपर जो है आप साथियों का वन पॉइंट अठारह परसेंट जो है टैक्स लगाने का काम भी कराया गया है साथियों। इसके बाद में जैसे आपका वन पॉइंट अठारह परसेंट जो टैक्स लगेगा, वो टैक्स लग के आपकी जो है फैमिली आईडी के अंदर जो है आपकी इनकम सर, सरकाई गई है, फिर उसका टोटल का टोटल लिखा गया साथियों। अब जैसे तेईस हज़ार दो सौ रुपये इसकी आई है, तो इसके ऊपर वन पॉइंट अठारह से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी जो टोटल इनकम आओगी तो वह उसके अंदर दर्शाने का काम कराया गया है। तो इस प्रकार से आपका ये प्रोसेस हुआ है। तो आप साथियों को नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है पूरी पूरी डिटेल के साथ में समझाने की कोशिश करांगे। तो ये तब तक आप साथी ने जितने भी साथी अपने से जुड़े हुए हैं तो उनको अपनी फैमिली आईडी को चेक कर लेना कि किस किस की हुई है, तो आप मेरे को मैसेज कर देना और टेलीग्राम पे भी मैसेज कर देना, ताकि मैं आप साथियों के लिए दोबारा से फिर जो है नई इन्फॉर्मेशन लेके आऊँ, उसके अंदर सारी सारी बातें क्लियर करूँ। आप साथियों ने बस यही जानकारी लेके आए थे। आप साथियों ने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।